कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी हुई होगी stock में, तभी इतने सस्ते में ट्रेड कर रहा है। और दूसरी बात दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया 46 परसेंट प्रमोटर stock को होल्ड कर रहे, उन्होंने अभी तक stock को क्यों होल्ड करा हुआ, आप खुद सोचो 46 परसेंट कुछ ना कुछ तो वजह होगी तभी इन्होंने इसको होल्ड करा हुआ। और दूसरी बात, एक रुपये की होल्डिंग उन्होंने प्लेज नहीं कर रखी है। तो Hello trader, आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
तो दोस्तों एक बार दोबारा से लाया हूँ आपके लिए penny share to buy now for 2021, right. और ये जो stock में जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये Stock under Rs 1 है। तो मेरे हिसाब से ये stock डेफिनेटली आपको देखना चाहिए। और दोस्तों एज पर चार्ट और as per price action definitely ये stock एक मल्टीबैगर बीएसई Stock हो सकता है। तो इस वीडियो को अंत तक देख के जाना अगर आपको अपने पैसे से प्यार है, राइट। और जो भी आपके सुझाव है नीचे कमेंट करके आप सुझाव अपने शेयर कर सकते हो। तो दोस्तों आज का पेनी शेयर देने से पहले आपको याद होगा हमने आपके साथ कल एक वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने आपको एक stock रिकमेंड और सजेस्ट किया था, राइट। तो वो फोर्टी नाइन पैसे के आसपास आज मॉर्निंग में मैंने भी खुद बाई किया है। आप नीचे कमेंट करके मुझे बतला सकते हो कि किन किन दोस्तों ने और किन किन ट्रेडर ने ये stock को बाई किया है। दोस्तों जिस stock की मैं बात कर रहा हूँ वो stock आपका बेसिकली बीएसई में लिस्टेड कंपनी है और ये stock का नाम sharp investment limited है। दोस्तों जो stock का मार्केट कैप है वो 9.44 करोड़ के आसपास का है और करंट प्राइस चल रहा है आपका उनतालीस पैसे के आसपास। और अगर इसका 52 हाइक देखोगे तो उनतालीस पैसे होता है और लो 15 पैसे के आसपास निकल के आता है। तो stock अपने अभी ऑल टाइम हाई में ट्रेड कर रहा है, राइट। अगर आप चाहो तो इन्वेस्टमेंट कर सकती हो। आगे देख लेना इसके प्रॉफिट एंड लॉस और शेयर पैटर्न अगर आपको इंप्रेसिव लगते हैं तो डेफिनेटली आप इन्वेस्टमेंट कर सकती हो। आप ऐसा पैसा लगा सकते हो जो आप स्मोक में और ऐसी दारू सुट्टे में उड़ा देते हो तो वो इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो। ज़्यादा बड़ा अमाउंट इसमें लगाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि Penny Stocks होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया पेनी शेयर में आप उतना ही इन्वेस्टमेंट करो जितना आप रिस्क ले सकती हो। मतलब आप ऐसा इन्वेस्टमेंट करो जो आपके लिए अगर खो भी जाए पैसा तो दुख ना हो, तो ऐसा पैसा लगा के आप उसमें भूल सकते हो। तो बुक बुक के हिसाब से दोस्तों एक रुपये अठारह की इसकी वैल्यू होनी चाहिए, मतलब बुक से काफ़ी सस्ते में stock अभी ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। जी हाँ, ये पेनी शेयर है, almost debt free penny share है, तो डेफिनेटली आप अपने रडार में रख सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, तो एक अच्छी इन्वेस्टमेंट ये बन सकती है। एटलीस्ट आपको फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट के रिटर्न तो दिखा सकता है इस प्राइस से, ये तो मैं आपके लिए आराम से बोल सकता हूँ, दिखा सकता है। लेकिन आप प्लीज़ अपनी रिसर्च भी ऐड कर लेना। देखो बेसिकली ये पेनी शेयर है, ठीक है, तो मैं नहीं चाहता कि आपका पैसा बर्बाद हो। आपको लग रहा है कि ये वर्थ it नहीं है बाय करने के लिए तो आप इसको इग्नोर कर सकते हो।
हाँ दोस्तों, कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस इतने अच्छे नहीं है, मतलब कंपनी को कभी एक लाख का लॉस होता है, कभी दो लाख का लॉस होता है, कभी दो लाख का प्रॉफिट होता है, कभी चार लाख का प्रॉफिट होता है। तो प्रॉफिट एंड लॉस दिखाने का कुछ फ़ायदा है नहीं, penny stock है। ये stock मुझे क्यों अच्छा लग रहा है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। चार्ट के माध्यम से stock मुझे अच्छा लगता है। चार्ट में कुछ वॉल्यूम ब्रेकआउट हुआ है, मल्टी ईयर ब्रेकआउट हुआ है, तभी ये stock आपको मैं सजेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी आपको चार्ट में लेके चलूँगा तो चार्ट में आप समझ लेना कि ये stock मुझे क्यों समझ आता है और क्यों पसंद आता है। तो दोस्तों टिकर टैप एक वेबसाइट है, काफ़ी अच्छी, ये ट्रेडिंग की एक, एक अच्छी वेबसाइट है जो आपको फ्री में उपलब्ध हो जाती है, आप भी देख सकते हो। उसके अकॉर्डिंग ये stock की जो वैल्यूएशन है देख सकते हो, कुछ ही नहीं है, मतलब कुछ भी इन्होंने नहीं दे रखा है। तो एंट्री पॉइंट में के हिसाब से अभी ये ओवरबोट जोन में ट्रेड कर रहा है, तो आपकी मर्जी, आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहती हो या नहीं करना चाहती हो। ये stock जैसे मैंने बताया आपको आ, अपने ठीक है ईयरली हाई में ट्रेड कर रहा है और रेड फ्लैग पैटर्न इसमें फाउंड हुआ है, मतलब ये stock एएसएम लिस्ट में है। देखो आपको बता देना चाहता हूँ एएसएम और जीएसएम लिस्ट का मतलब क्या है दोस्तों। देखिए कोई stock जैसे मैंने आपको एक stock बीस पैसे के आसपास सजेस्ट किया था, वो stock बीस पैसे से पचास पैसे हो गया, मतलब एक महीने डेढ़ महीने के अंदर वो stock आपको डेढ़ सौ परसेंट की रिटर्न दिखा रहा है, ठीक है। तो ये क्या होता है, जो बीएसई होता है या एनएसई होता है, ये लोग उसको एक कैटेगरी लिस्ट में डाल देते हैं, उसमें ट्रेडिंग बंद कर देते हैं, राइट, ताकि जो इन्वेस्टर है, एक बिगिनर इन्वेस्टर है, वो अपना पैसा फंसाए ना और उनका पैसा ट्रैप ना हो, इसलिए उसमें वो ट्रेडिंग बंद कर देते हैं। तो इसलिए मैं क्या कहूँगा, जो भी stock आपको penny stock मैं देता हूँ भाई, अपनी एडवाइस और अपनी रिसर्च ऐड करने के बाद ही बाय करना, ब्लाइंडली फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है। कोई कोई penny stock मैं शायद बाय करता हूँ, कोई कोई penny stock मैं बाय नहीं करता हूँ। गोल्ड लाइन इंटरनेशनल लिमिटेड था, उसमें हमें डेढ़ सौ परसेंट की रिटर्न तो आई, लेकिन वो stock मैंने बाय नहीं किया क्योंकि मेरा जो बाय प्राइस था वो उन्नीस पैसे बीस पैसे था, वो साला stock पहले ही बाईस तेईस पैसे हो गया, तो मैं क्यों बाय करूं? समझ समझ रहे हो बात को? मैं stock को उसी प्राइस में बाय करता हूं जिस प्राइस में मुझे चाहिए, ठीक है। अगर वो stock मेरे प्राइस से दस परसेंट बीस परसेंट ऊपर हो जाता है तो मैं कभी उसको बाय नहीं करता हूँ। आप सभी से भी यही रिक्वेस्ट करूँगा और मैं आप सभी से यही चाहूँगा, अगर आप मेरे वीडियोज़ को फॉलो करते हो तो भाई जिस प्राइस में मैं आपको सजेस्ट करता हूँ प्रयास करा करो कि उसी प्राइस में एंट्री कर पाओ, क्योंकि मुझे लगता है वही प्राइस उसका बेस्ट प्राइस होता है बाय करने का। उसके बाद जब वो stock ऊपर चले जाता है तो उसका बाय करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। अब अगर वो एंट्री निकल जाती है किसी भी रीजन से तो टेंशन मत लिया करो। मेरे पास बतेरे stock penny stock पड़े हुए हैं जो अभी चालीस पचास पैसे सत्तर पैसे के आसपास ट्रेड कर रहे हैं और जिनका मुझे लगता है काफ़ी अच्छी रिटर्न देके जा सकते हैं। जिस stock की मैं अभी बात कर रहा हूँ sharp investment, ये stock मैं ना सत्ताईस पैसे से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, देख रहा हूँ बस, राइट। अगर आप मेरे बहुत क्लोज मित्र होते तो डेफिनेटली मैं आपके साथ शेयर कर देता कि ये stock आप बाय करके चल सकते हो, आपको वहाँ से भी अभी अच्छी खासी रिटर्न आ जाती। तो यही होता है कि दोस्तों मैं सिर्फ stock को देखता हूँ, देता नहीं हूँ, लेकिन जब वो stock थोड़ा ऊपर बढ़ जाता है, मुझे लगता है कि इसमें वैल्यूएशन नज़र आ रहे हैं तो मैं आपको दे देता हूँ। इसलिए मैं कह रहा हूँ आप या इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ, राइट। जितना ज़्यादा आप शेयर करोगे उतना ज़्यादा हमारी रीच बढ़ेगी और जो बंदे ज़्यादा वीडियो को शेयर करते हैं मैं डेफिनेटली एक अलग से व्हाट्सअप ग्रुप बना दूंगा और हम उसमें वन टू वन बात कर सकते हैं। जो देखो जो भी penny stock मुझे मिलेगा।
मैं हर penny stock का वीडियो नहीं बना सकता हूँ, राइट, क्योंकि वीडियो बनाने में लगती है मेहनत, एटलीस्ट आपका पूरा दिन चले जाता है, एटलीस्ट ये मान के चलो। तो मैं क्या करूँगा, अगर मुझे कोई मिल जाता है penny stock तो मैं एक व्हाट्सअप ग्रुप बना के आपको पहले अपडेट कर दूंगा कि आप भाई इसको बाय कर लो। तो भाई प्लीज़ वीडियो को शेयर करना और जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतना ज़्यादा हमारे लिए अच्छा होगा। Stock की और अच्छी चीज़ें क्या है वो देख लेते हैं दोस्तों। Stock में एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि Stock में जो प्रमोटर है 46% के आसपास प्रमोटर है, काफ़ी अच्छा नंबर है। 46% प्रमोटर ने Stock को होल्ड करा हुआ और एक भी Stock उन्होंने प्लेज नहीं करा हुआ, काफ़ी बढ़िया नंबर है। तो भाई 46% कोई प्रमोटर क्यों किसी Stock को होल्ड करेंगे, 46% प्रमोटर क्यों किसी Stock को होल्ड करेंगे, ये क्वेश्चन अपने आप से ही पूछना, ठीक है। ये Stock ऑलमोस्ट तीन सौ तिरसठ रुपये से पंद्रह पैसे तक आया है, राइट। तो मतलब तीन सौ तिरसठ वाली चीज़ आपको अभी मात्र उनतालीस पैसे में मिल रही है, उनतालीस और चालीस पैसे में। तो बात को समझो, मेरे, मेरे हिसाब से इसमें वैल्यू है, इसलिए जो इनके प्रमोटर्स हैं इन्होंने एक रुपये की होल्डिंग प्लेज नहीं करी है और बेची नहीं है अभी तक, तो कुछ ना कुछ रीजन होगा। आप कोई भी penny stock उठा के देखो, किसी में आपको इतनी होल्डिंग उनकी नहीं दिखेगी, अगर दिखेगी तो वो ऑलमोस्ट सभी प्लेज होती है। ये देख सकते हो इसमें इन्होंने एक रुपये की होल्डिंग प्लेज नहीं कर रखी है, तो सोचने वाली बात है। और एक और चीज़ में ये देख लेना कि भाई ये कंपनी इंसॉल्वेंसी तो नहीं फाइल कर रही है। मैंने देखा बीएसई में मुझे तो कुछ नहीं मिला, आप पहले बाय करने से पहले ये देख लेना भाई, ठीक है, क्योंकि आपका पैसा आपको थोड़ी रिसर्च तो करनी बनती है। चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं इसके चार्ट की तरफ। चार्ट में देख लेते हैं कि Stock हमें क्यों अच्छा लगता है। खुला का मंथली चार्ट खुला हुआ है, आप देख सकते हो मैंने लाइन ड्रॉ कर रही है। इस लाइन का मतलब ये है कि एक रेजिस्टेंस एरिया था जो निकल के आता है आपका सत्ताईस पैसे के आसपास। तो ये अब ब्रेकआउट हो चुका है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, मल्टी ईयर ब्रेकआउट हुआ है। तो डेफिनेटली आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हो। उनतालीस चालीस पैसे में अगर आपको मिलता है कल जब भी मिलता है तो आप इसको देख सकते हो। और बोलना चाहूँगा ज़्यादा वॉल्यूम Stock में नहीं है तो ज़्यादा क्वांटिटी बाय करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसमें वॉल्यूम कम है तो शायद आपको बाद में सेल करने में दिक्कत आ सकती है। तो बाद में नीचे कमेंट करके ये मत बोलना सर ये अब सेल नहीं हो रहा है। वॉल्यूम ही हाल फिलहाल के कुछ लास्ट कुछ मंथ में वॉल्यूम बढ़ा है, तो ये वॉल्यूम जो बढ़ा है तो किसी ने तो माल उठाया है ना, तभी तो वॉल्यूम बढ़ रहा है। तो समझो बात को। तो ये जो अगर आप वॉल्यूम देखोगे तीन कैंडलों का, ये वॉल्यूम निकल के आता है ऑलमोस्ट थ्री मिलियन के आसपास। तो एक अच्छा वॉल्यूम ये है और सबकी सब जो डिलीवरी है ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट की डिलीवरी है। तो भाई एक बड़ा प्लेयर इसको बाय कर रहा है तो डेफिनेटली आप भी इसको देख सकते हो। चालीस पैसे के आसपास बाय कर लो, अच्छे आपको लेवल दिखा सकता है। मेरे हिसाब से जो मेरे रजिस्टेंस है इसका ये है रजिस्टेंस एक रुपये अठारह पैसे के आसपास। इसको अगर आप चार्ट में देखोगे तो ये रजिस्टेंस निकल के आता है ये रहा। तो यही मेरा टारगेट है, एक रुपये के आसपास के इसके मुझे टारगेट नजर आते हैं। और और एक और बात बोलूँगा, अगर ये Stock आपको गिरता है, मतलब अगर ऊपर जाने के बाद नीचे आता है तो ये सपोर्ट ले सकता है सत्ताईस पैसे। तो अगर ये Stock आपको सत्ताईस पैसे अट्ठाईस पैसे कभी मिलता है, मेरे हिसाब से डेफिनेटली एक बार ही अट्ठाईस पैसे उनतीस पैसे आ सकता है। तो अगर अट्ठाईस पैसे उनतीस पैसे अगर आपको मिलता है तो वहाँ भी इसको आप डेफिनेटली बाय करके चल सकते हो। ट्वेंटी एट पैसे में ये Stock डेफिनेटली जैकपॉट और multibagger share होगा ना। देख सकते हो वॉल्यूम इतना अच्छा वॉल्यूम नहीं है, तो भाई थोड़ी क्वांटिटी संभाल के बाय करना जो आप बाद में सेल कर सको। मैं इसको शायद बाय नहीं करूँगा, अगर आपको करना आप कर सकते हो। और एक और चीज़ देखो, देख लो जिसकी मैं बात कर रहा था, तीन सौ तिरसठ रुपये से ऑलमोस्ट उनतालीस पैसे आज ट्रेड कर रहा है। कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी हुई होगी स्टॉक में, तभी इतने सस्ते में ट्रेड कर रहा है। और दूसरी बात दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया 46% प्रमोटर स्टॉक को होल्ड कर रहे, उन्होंने अभी तक स्टॉक को क्यों होल्ड करा हुआ आप खुद सोचो। 46% कुछ ना कुछ तो वजह होगी तभी इन्होंने इसको होल्ड करा हुआ। और दूसरी बात, एक रुपये की होल्डिंग उन्होंने प्लेज नहीं कर रखी है। तो मजे वाली बात है कि दोस्तों उन्होंने गिरवी भी कुछ नहीं रखा हुआ है, होल्डिंग उनकी अच्छी है, तो उनको भी कुछ नज़र आ रहा होगा तभी तो उन्होंने होल्ड करा हुआ है। तो सिंपल है, आप सिर्फ प्रमोटर को फॉलो करो, प्रमोटर की चाल को फॉलो करो, राइट। बाकी सब मार्केट को करने दो, को बस अपने रिस्क, रिस्क को ध्यान रखो और बाइक करते जाओ बस। और आपका कोई भी सुझाव होगा नीचे कमेंट करके बता सकते हो। अगर वीडियो यहाँ तक देखा है तो यार शेयर कर देना, शेयर कर सकते हो आप फेसबुक में, टेलीग्राम में, ट्विटर में, इंस्टाग्राम में, जहां आपको शेयर करना वहां शेयर करो, लेकिन शेयर पक्का करके जाना। वीडियो में लाइक करके आप अप्रिशिएट कर सकते हो और मोटिवेट कर सकते हो कि हाँ वीडियो अच्छा बना है। तो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something.